प्यारे बच्चों स्वागत है आप सभी का। हम लोग पढ़ रहे हैं बीएससी थर्ड ईयर की एटॉमिक एंड मॉलिक्यूलर फिजिक्स और आज का हमारा टॉपिक है strong field, strong field Stark effect in hydrogen. प्यारे बच्चों पूरे लेक्चर को बहुत ही सिंपल चार स्टेप्स में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम कुछ बेसिक बातें बताएंगे StarkEffect से संबंधित और फिर हम इसकी थ्योरी पढ़ेंगे, इंटरेक्शन एनर्जी से संबंधित वो चीज़ें लिखेंगे, कुछ सिलेक्शन रूल्स कौन से होते हैं उनकी बात करेंगे और फिर उन्हीं को यूज करके जो लेवल स्प्लिटिंग और लाइन स्प्लिटिंग है उनको यूज करते हुए जो डायग्राम है बहुत सुंदर सा वो हम प्लॉट करेंगे और हमारा ये जो आर्टिकल है ये कंप्लीट हो जाएगा और आपको एक बार में ही ये जो टॉपिक है ये आपका तैयार हो जाएगा जो आपसे पाँच से आठ नंबर का पूछा जा सकता है आपके एग्जाम्स में। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि आप इसे बिना स्किप किए ही देखें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमने आपको पीछे भी बताया है इसे जस्ट पहले लेक्चर में कि StarkEffect होता क्या है। The splitting of spectral line under actions of the electric field is called Stark effect, जिसे हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। एक होता है वीक फील्ड StarkEffect, एक होता है strong field Stark effect in hydrogen. Weak field Stark effect in hydrogen just इससे पहले वाला ये जो हमारा लेक्चर था उसमें हमने डिटेल में आपको बताया है। चलिए मैं कुछ बातें रिमाइंड कर देता हूं, उसके बाद हम इसको शुरू करेंगे। देखिए हमने आपको एक बात बताई थी कि in an atom the electron revolves round the nucleus in an orbit and angular momentum due to this orbital motion is called orbital angular momentum. The electron also revolves about its own axis and that motion you know that is called spin motion, and angular momentum due to spin motion is called spin angular momentum. These L star and S star, these ये मैं पहले आपको बता चुका हूं, they interact. इसे हम कहते हैं स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन और जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा होता है। अब देखिए बात क्या होती है कि जब हम इस एटम को कहिए, इस इलेक्ट्रॉन को कहिए, एक ही बात है, जब हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं, ये मान लो हमारा एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इस इन इलेक्ट्रॉन्स और इस इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में इंटरेक्शन होता है, और एक इंटरेक्शन हो रहा है इसके ऑर्बिटल मोशन यानी कि एल स्टार और एस स्टार के बीच में दो इंटरेक्शन हो रहे हैं। अगर तो इलेक्ट्रिक फील्ड और इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो इंटरेक्शन है वो वीक है in comparison to the interaction between the L star and S star of the same atom, then it is called weak field Stark effect, जो हमने आपको पहले बता चुके हैं पिछले लेक्चर में, आप उसे जरूर देख लें जिन बच्चों ने नहीं देखा है। अब बात देखिए कि अगर इन इलेक्ट्रॉन्स और इस इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में अगर हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देंगे तो क्या होगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड और इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो इंटरेक्शन होगा वो स्ट्रॉन्ग होगा in comparison to the interaction between the L star and S star, you can say that spin orbit interaction. उस केस में हम Stark Effect को कहेंगे strong electric field Stark effect, क्योंकि हम हाइड्रोजन का केस ले रहे हैं इसलिए हम इसे strong field Stark effect in hydrogen भी कह सकते हैं। बात आपको समझ में आ गई। और जब इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्ग होता है तो क्या होता है कि ये जो एल स्टार और एस स्टार के बीच में जो इंटरेक्शन होता है ना, ये एक तरह कंप्लीटली ये जो कपलिंग होती है ये ब्रेक डाउन हो जाती है, टूट जाती है, और हमारा ये जो एल स्टार और जो एस स्टार है ये इंडिपेंडेंटली इलेक्ट्रिक फील्ड के अबाउट प्रेशर्स करने लगता है। जैसे सपोज कीजिए ये हमारा एल स्टार है, it presses about the eight, और ये देखिए ये हमारा एस स्टार है, it also presses about the direction of electric field. यानी कि ये इंडिपेंडेंटली इलेक्ट्रिक फील्ड जो हम एक्सटर्नल स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगा रहे हैं उसके अबाउट ये प्रेसेस करने लगता है। अच्छा, इसमें एक और बात है यहां पर कि एस स्टार का इस डायरेक्ट इलेक्ट्रिक फील्ड से कोई बहुत ज्यादा लिंक है नहीं। ये एस स्टार का इंटरेक्शन होता है इसका जो ऑर्बिटल मोशन की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है उससे, और वो फिर फील्ड की दिशा में जो है प्रेसेस करता है। खैर मैं लिख देता हूं, नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे। आपको साथ-साथ नोट्स भी बनाने हैं और समझते हुए पेन कॉपी लेकर के लिखते रहे मेरे साथ-साथ। तो चलिए मैं बात कर लेता हूं कि इन, इसी की मैं बात कर रहा हूं, इन स्ट्रॉन्ग, मेरे साथ साथ जरूर लिखें, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड जो मैंने अभी तक आपको बताई है और जो आपको एग्जाम में लिखने में वही बात यहाँ बता रहा हूँ।
Stark effect, the interaction, किस किस के बात मैं कर रहा हूं, the interaction between electrons and electric field. ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखें तो इलेक्ट्रिक फील्ड और इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, ये देखिए ये स्ट्रोंग हो जाता है क्योंकि फील्ड स्ट्रोंग है ना। वीकर फील्ड STARK Effect में ऐसा नहीं था, उसमें ये जो इंटरेक्शन था ये इस एल एस इंटरेक्शन के कंपैरेटिवली कम था, लेकिन यहां ये ज्यादा है। इज स्ट्रोंगर, ये देखिए मैं लिख रहा हूं, is stronger than the L star and S star interaction, ये कह सकते हैं। अच्छा, एक और बात मैं आपको बताता हूं कि इस एल एस इंटरेक्शन की वजह से, यानी कि स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन की वजह से क्या होता है, स्प्लिटिंग होती है, जिसे हम फाइन स्ट्रक्चर कहते थे। इस इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में जो इंटरेक्शन हो रहा है इनकी वजह से भी स्प्लिटिंग होती है, उसे हम स्टार्क स्प्लिटिंग कहते हैं। क्योंकि इनका दबदबा ज़्यादा है इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में, क्योंकि ज़्यादा इंटरेक्शन है, इसलिए जो स्टार्स स्प्लिटिंग है वो डोमिनेट कर देती है इस एल एस स्प्लिटिंग की वजह से, या इसे हम मैग्नेटिक स्प्लिटिंग कह सकते हैं इनके इंटरेक्शन की वजह से। मैं ये जो बात कहना चाह रहा हूं कि the Stark splitting splitting predominate over the magnetic L S interaction. ये देखिए। अच्छा, एक और बात, जब हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देते हैं तो होता क्या है कि ये जो एल एस के बीच में जो इंटरेक्शन थी, ये दोनों ने आपस में इंटरेक्ट किया हुआ था, ये कपलिंग ही ब्रेक हो जाती है, इंटरेक्शन ही ब्रेक डाउन हो जाता है, जिससे क्या होता है कि एल स्टार अलग से और एस स्टार अलग से इलेक्ट्रिक फील्ड के अबाउट प्रेशर्स करने लगता है। आप ये भी यहां लिखेंगे due to strong electric field. प्यारे बच्चों, ये मैं आपके नोट्स बनाने के लिए लिख रहा हूं, आपके अपनी भाषा में आप लिखें, देखिए ज़्यादा स्कोरिंग आप कर पाएंगे। Due to strong electric field the L S coupling breakdown, ये टूट जाती है, and L star and S star precess independently about field direction. आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इसको आगे आपको समझाते हुए लिखता हूं ताकि एक बार में बस देखने से हमारा ये जो टॉपिक है ये तैयार हो जाए। इन दिस केस प्यारे बच्चों एक और बात है कि जो एस है ना उसका डायरेक्ट इलेक्ट्रिक फील्ड से कोई इंटरेक्शन नहीं है, बस वो जो एस है वो जो ऑर्बिटल मोशन की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है उससे इंटरेक्ट करता है और फिर वो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में चला जाता है या उसके अबाउट वो प्रेशर्स करता है। आप इस तरह से लिख सकते हैं, in this case S has no interaction interaction with S has no interaction with the electric field. Electric field के साथ इसका कोई इंटरेक्शन नहीं है, but it interact with the magnetic field of orbital motion which falls in direction of electric field. अच्छा प्यारे बच्चों, पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया shift in energy from the field free level का क्या फार्मूला आया था और आप जानते हैं वो क्या था, उसको हम इस तरह से लिखते हैं और वो था A F plus B F square plus C F cube plus and so on, ये टर्म थी। अगर इसमें ये सिंगल टर्म रहती थी तो हम उसे फर्स्ट ऑर्डर StarkEffect कहते थे। अगर इसमें सिर्फ ये सेकंड टर्म है रहती है तो हम इसे सेकंड ऑर्डर StarkEffect कहेंगे एंड सो ऑन। यहाँ जो Strong Field Stark Effect है इस केस में ये फर्स्ट ऑर्डर जो StarkEffect है यही डोमिनेट करता है। आप लिख सकते हैं कि in strong field Stark effect, मैं ज़्यादा समझाऊंगा नहीं क्योंकि ये बातें मैं पिछले लेक्चर में बहुत डिटेल में आपको बता चुका हूँ। वहाँ हमने बताया था कि weak field Stark effect in hydrogen बिल्कुल वही चीज़ है भाई, उसमें वो कमज़ोर था क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड कम था तो इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में इंटरेक्शन था, वो एलएस कपलिंग के इंटरेक्शन की वजह के कंपेरेटिवली कम था, यहाँ ये ज़्यादा है बस। Strong Field Stark Effect, ये देखिए क्या हो रहा है कि first order first order Stark effect predominate, dominate, ये डोमिनेट करता है, यानी कि आप कह सकते हैं कि delta T is equal to A F, बस ये टर्म है। और आप ये भी जानते हैं कि ए क्या है, जैसे ए बी सी ये सारे क्या थे, ये तो कॉन्स्टेंट्स हैं, और इन कॉन्स्टेंट को हम कहते हैं स्टार्क कोफिशिएंट। वेयर मैं इसको थोड़ा डिटेल में आपको बताऊंगा। A is the Stark coefficient. आप एक स्क्रीनशॉट और ले लीजिए, फिर मैं इसको रब कर रहा हूं और फिर मैं आपको ये चीज़ें आगे समझाऊंगा। द टर्म शिफ्ट, इसे आप टर्म शिफ्ट कहिए, और इंटरेक्शन एनर्जी। इस केस में स्ट्रॉन्ग फील्ड स्टार्क इफेक्ट केस में टर्म शिफ्ट का मतलब जो फील्ड फ्री लेवल था, जैसे ही हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं तो वो कैसे चेंज आता है, शिफ्ट हो जाता है अपने उस लेवल से, इज गिवन बाई, वो मैं लिख देता हूँ। फिर बच्चों देखिए अभी मैंने लिखा था वही टर्म है, इसमें फर्स्ट ऑर्डर स्टार्क इफेक्ट ही डोमिनेट करता है, तो हम उसी को लिख देते हैं delta T is equal to A F. F तो यहाँ आप जानते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड है, और ये जो ए है ना ये एक कांस्टेंट है जिसे हम क्या कहते हैं, स्टार्क कोफिशिएंट। मैं लिख भी देता हूँ, ये इक्वेशन कह देते हैं one, where A is the constant and it is called Stark coefficient. ये देखिए, और इट डिपेंड्स ऑन, ये किस बात पर निर्भर करता है, जो मैंने वहां बताया था वो यहां पर भी है। इट डिपेंड्स ऑन, देखिए एन जो कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है जिसके बारे में बात करेंगे, N one, N two and M L, इन पर डिपेंड करता है ये हमारा जो कांस्टेंट है। कैसे करता है ये बड़ी बात है, इसको हम बाद में बताएंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन में जो हमें पेपर में लिखना है मैं बात उसी की कर रहा हूं। यहां पर ये जो एन है ना, इनके बारे में भी लिख देते हैं। देखिए वेयर एन क्या है, N is the principal quantum number, quantum number. और आपको एक और मैं बात बताऊं, ये जो N one, N two and M L है ना, ये सब इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने के बाद इनका वजूद होता है, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक क्वांटम नंबर। ये क्या है, इलेक्ट्रिक क्वांटम नंबर। अच्छा, इनकी वैल्यूज क्या क्या होती हैं ये भी देख लीजिए। यहाँ ये जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है ना, इसकी वैल्यू होती है one two three and up to infinity. ठीक है, नोट कर लीजिएगा, ये पहले से भी आपको पता है। जैसे आपने हाइड्रोजन एटम के केस में पढ़ा होगा, के सेल के लिए इनकी वैल्यू वन होती है, फिर एल सेल के लिए टू, ऐसे के एल एम एन उनके लिए वैल्यू होती है वन टू थ्री फोर फाइव, ये सब आप जानते हैं, ये इन्फिनिटी तक होती है। और ये जो एन वन देख रहे हो ना, ये electric quantum number N one, इसकी जो वैल्यू होती है ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है, वन टू, और ये कहाँ तक रहेगा, एन माइनस वन तक, यानी कि ये जो वैल्यू होगी उसके एक कम तक इसकी वैल्यू होती है। और ये एन टू देख लीजिएगा, ये भी zero one two up to N minus one ये तक होगी। और ये जो एम एल है ना, एम एल, इसकी जो वैल्यू होती है zero plus minus one plus minus two, और ये वैल्यू जिसकी होती है, और इसको इन जनरल अगर हम लिखना चाहें, ये फार्मूला आप प्यारे बच्चों याद रखना है भी, इसको हम यूज भी करेंगे, N minus N one minus N two minus one, ये फार्मूला हम एम एल इस इलेक्ट्रिक क्वांटम नंबर के लिए यूज करेंगे। ये वाली चीज़ आप यहाँ देख सकेंगे। अच्छा प्यारे बच्चों, एक और चीज़ भी मैं यहाँ इंपॉर्टेंट है जो हर ट्रांजिशन में ज़रूरी होता है कि इसमें सिलेक्शंस रूल्स क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन से सिलेक्शंस रूल्स यहाँ होंगे, उसकी भी बात कर लेते हैं। फिर हम आगे बढ़ेंगे, इनको यूज करेंगे इन्हीं फार्मूलों को। आपको समझ में आ रहा होगा, बस उनको शायद कम समझ में आ रहा हो जिन्होंने पिछला लेक्चर ना देखा हो। इसलिए अगर जिन्होंने lecture weak field Stark effect या Stark Effect वाला आर्टिकल या वो लेक्चर नहीं देखा तो उसको भी देख लीजिए प्यारे बच्चों। देखिए, पढ़ें तो सिस्टमेटिक वे से पढ़ें। पढ़ाई का मतलब होता है हम सिस्टमेटिक वे से स्टडी करें, पहले जो नोन है वो, क्योंकि ये जो सारे आर्टिकल्स होते हैं ना, ये आपस में चैन की तरह एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। इसलिए अगर बीच की एक भी कड़ी आपने छोड़ दी या नहीं समझी तो फिर आपको थोड़ी सी दिक्कत आएगी अगले आर्टिकल को समझने में। इसीलिए मैं कह रहा हूँ सिलेक्शन रूल्स देखिए क्या है। इसमें दो बातें आएंगी प्यारे बच्चों, एक तो होती है एम एस, वो तो जीरो रहेगा, और एक M L change delta M L G की बात करेंगे वो होगा जीरो और वन। तो ये सिलेक्शन रूल्स जो हैं इनको भी आप देख लीजिएगा, इन्हें हम प्रॉपरली यूज करने वाले हैं। नोट्स बना रहे होंगे, लिख रहे होंगे समझते हुए। फिर भी अगर आपको लिखने में कोई दिक्कत आ रही है या नहीं लिख पा रहे हैं तो मेरे इन्हीं नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जहां से लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कमेंट्स जरूर करें प्यारे बच्चों। अभी कुछ बच्चे नए हैं जो पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं, नए जुड़े हैं, तो इन दोनों ही चैनल्स को सब्सक्राइब भी कर ले, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो थोड़ा सा वो भी कर ले। लाइक और शेयर आपको पता ही है, अगर पसंद आ रहा है तो। चलिए स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, हम आगे बढ़ते हैं। Strong field Stark effect for hydrogen line in for n is equal to 2 and n is equal to 3 states. प्यारे बच्चों, अभी तक हमने जो भी ये फार्मूले पढ़े हैं या जो भी स्ट्रॉन्ग फील्ड स्टार्क इफेक्ट के बारे में पढ़ा है, सिलेक्शन रूल्स वगैरह, उनको अब अप्लाई करने का टाइम आ गया। आपसे एग्जाम्स में भी पूछ सकते हैं, आपसे कहेंगे कि what do you mean by the strong field Stark effect and illustrate it by for the hydrogen H alpha line for N two and N three states. तो फिर आपको ये वाला पार्ट भी बहुत ज़रूरी है करना पेपर में। तो चलिए, आप ये तो जानते ना एच अल्फा क्या होता है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन, हमने पढ़ा था कि लाइमन, बामर, पास्चन, ब्रैकेट, फंड सीरीज पढ़ी थी कि जब कोई इलेक्ट्रॉन किसी हायर स्टेट से और सेकंड लेवल में जंप करता है तो उसे हम बामर सीरीज कहते हैं, बामर लाइंस मिलती हैं हमें। अगर वो सेकंड यानी एन टू लेवल में आ रहा है एन थ्री से तो उसे हम एच अल्फा लाइन कहते हैं। अगर वो एन फोर से एन टू में आ रहा है तो हम उसे एच बीटा कहेंगे। एन फाइव से एन टू में आ रहा है तो गामा। खैर छोड़िए, हमें तो एच अल्फा की बात करें जहां इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है एन थ्री से एन टू लेवल में, ठीक है। और उन सभी फार्मूलों को यूज करते हुए अब हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं, बात करेंगे। तो चलिए मुझे बताइए, देखिए एक फार्मूला तो हमने आपको बताया था कि ये जो एम एल है इसकी वैल्यू होती है ये वाला formula minus N one minus N two और माइनस वन, यही था ना। और चलिए बताइए, सबसे पहले मैं बात करूं अगर for N is equal to two के लिए, तो हमें ये सारे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर तो खैर ये है ही, electric quantum number N one, N two और एम एल, इनकी वैल्यू भी हमें पता होनी चाहिए। और हमने आपको बताया था तो एन वन कितना होगा, एन वन हमने बताया था जीरो से शुरू होगा और वो एन माइनस वन तक होगा, तो एन की वैल्यू तो टू है ना, तो इसकी वैल्यू जीरो हो सकती है, वन हो सकती है। ठीक ऐसे ही एन टू की बात कर लीजिए, समझ लीजिए मेरी बात, मैंने क्या बताया था, इसकी वैल्यू भी जीरो से लेकर के और एन माइनस वन तक जाएगी, यानी कि इसकी वैल्यू भी जीरो और वन ही रहेगी। और एम एल की वैल्यू क्या होगी वो इस फार्मूले से निकालेंगे। देखिए यहाँ पर एन टू है ना, तो हमने टू कर दिया, माइनस भाई अगर तो इसकी वैल्यू जीरो है तो जीरो माइनस जीरो माइनस, इसे हमें पता चलता है कि जीरो और प्लस माइनस वन इसकी वैल्यू। फिर देख लीजिए अगर दोनों N one N two zero zero है तो क्या आ जाएगी, टू माइनस वन, वन ही आ गया, ठीक है। क्या आ गया उस केस में, देखो इस केस में तो कितना आ गया, वन आ गया। अब देखिए अगर हम जीरो और वन ले लें, यानी ये तो जीरो और ये वन ले लें तो कितना हो जाएगा, फिर तो ये जीरो हो जाएगा, समझ गए। फिर देखना कि अगर हम दोनों को वन वन ले लें, ये देखिए वन वन ले लें तो अब ये माइनस थ्री हो गए, ये टू हो गए, तो ये माइनस वन हो गया। इसका मतलब इस कॉम्बिनेशन में एम एल की वैल्यू होगी जीरो और प्लस माइनस वन। ये तो हो गई हमारे n इजकल टू टू के लिए। ठीक ऐसे ही अब आप मुझे बताइए कि अगर अभी हम इसको टेबल बनाएंगे तभी तो हमारा वो जो डायग्राम है जहां ट्रांजिशंस हैं सिलेक्शन रूल्स ओबे करते हुए वो भी हम ड्रा करेंगे ना। तो चलिए इसकी ओर बता दो मेरे को, अगर n इजकल टू थ्री है तो फिर एन वन की वैल्यू क्या क्या होंगी, जीरो होगी, वन होगी, टू होगी। क्यों, एन वन की value zero to n minus one तक है, तो फिर एन टू की वैल्यू क्या होंगी, जीरो वन टू, ये भी वही होगी। और एम एल की क्या वैल्यू होंगी वो अब आप बताइए प्यारे बच्चों, वो इसी फार्मूले से निकलेंगी। जैसे सपोज करिए ये तो थ्री है, अब एन वन भी जीरो एन टू भी जीरो माइनस वन, तो कितना आ जाएगा, ये तो टू आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे ही अलग अलग कॉम्बिनेशंस यहाँ बनने वाली हैं, हम उन सबको निकालेंगे, लेकिन तरीका आपको ये बात यहाँ पर समझ में आ गई। एन इजकल टू टू के लिए भी और n equal to three state के लिए भी इनकी वैल्यूज को के बारे में आपको पता चल गया। चलिए अब हम एक टेबल बनाते चलते हैं ताकि इजी हो जाए, क्योंकि का, काफ़ी कॉम्बिनेशन यहाँ बनने वाली हैं, और फिर हम यहाँ पर वो डायग्राम भी बनाएंगे, और जब ये टेबल और डायग्राम दोनों आपके तैयार हो जाएंगे तो आपका आर्टिकल भी पूरा हो जाएगा, बस नंबर भी पूरे आएंगे अगर आप इस तरह से इनको लिख। प्यारे बच्चों हम टेबल बना लेते हैं, N, N one, N two, N two minus N one, N into N two minus N one और एक एम एल। तो अब हम कॉम्बिनेशन शुरू करते हैं। मान लो एन की वैल्यू टू है तो एन वन में ये पॉसिबल हो सकती है जीरो और वन, क्योंकि आप जानते हैं ना कि एन वन और एन टू की वैल्यू जीरो से एन माइनस वन तक जाती है। तो मान लो हम पहले इसको जीरो मान लेते हैं एन वन की वैल्यू, और एन टू की वैल्यू वन ले लेते हैं, जैसे मान लो ये जीरो और ये वन, ठीक है। तो फिर यहाँ N two minus N one करेंगे तो कितना आ जाएगा, जैसे N two minus N one करेंगे तो ये तो वन आ जाएगा, और एन, एन का मतलब two into N two minus N one करेंगे तो टू वन, यहाँ टू और ये वन है ही, तो टू वन या टू हो जाएगा। अब एम एल की क्या वैल्यू होगी इस कम्बिन इस केस में, वो यहाँ से देखेंगे हम लोग कि कितनी वैल्यूज आ जाएगी। ये देखो हमारे पास एन है, एन कितना है टू माइनस एन वन कितना है जीरो माइनस एन टू कितना है वन माइनस वन, तो ये तो जीरो आ गया। तो हम यहाँ एम एल की वैल्यू कितनी लिख देंगे जीरो, क्योंकि टू माइनस टू जीरो हो गया, ठीक है। अब हम दूसरी बात कर लेते हैं इसी में, अभी तो हमने जीरो और वन लिया था, अब हम जीरो जीरो ले लेते हैं, यानी कि अगर एन वन की वैल्यू जीरो हो और एन टू की वैल्यू देखो जीरो वन थी, अब जीरो जीरो ले लिया हमने, दोनों ही जीरो ले लिया है, तो फिर जीरो माइनस जीरो कितना हो जाएगा जीरो। और ये देखिए इसको हम जब जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, और एम एल की वैल्यू अब यहाँ से देखेंगे, एम एल कैसे देखेंगे, यहाँ पर आप यहाँ से देखिए एन तो कितना है टू और एन वन कितना है जीरो माइनस जीरो माइनस वन, तो ये तो वन आ गया है, तो इसलिए ये वैल्यू वन हो गई, ठीक है ना। ये फार्मूला ही हम लगा रहे हैं। अब ये देखो हमने जीरो वन कर ली, जीरो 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 कर ली, अब देखिए वन वन कर लेते हैं, यानी कि ये वन है तो और ये भी वन है दोनों, कि एन वन की वैल्यू भी वन है और एन टू की वैल्यू भी वन है, वो भी ले लिया हमने। तो N two minus N one करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि N two minus N one zero. और यहाँ पर देखिए इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर जीरो हो जाएगा, क्योंकि ये ये टर्म तो जीरो है ना, और इसको टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। अब आप यहाँ रख लीजिए इसमें कि भाई एन तो कितना है टू, एन वन कितना है वन माइनस वन, ये देखिए ये दोनों वन वन है और माइनस वन, तो फिर ये कितना आ गया, ये तो माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि माइनस के थ्री हो गए और टू प्लस हो गया, तो ये हो गया हमारे पास माइनस वन। वन और जीरो, अब ये कॉम्बिनेशन बन गई वन और जीरो। अब देखिए ये वन है तो N two minus zero minus one करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। देख लीजिए भाई जीरो में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब देखिए एन इंटू एन, इसको एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस टू हो जाएगा। एम एल कितना होगा वो आपको यहाँ से देखने से पता चलेगा कि भाई देखिए यहाँ जो भी रिजल्ट्स हैं, जैसे एन तो टू है, ये तो है ही प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, और एन वन कितना है N one minus one, N two कितना है जीरो और माइनस वन, ये कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि टू माइनस टू कितना हो गया जीरो, ये हो गया। अब हम बात कर लेते हैं एक और कॉम्बिनेशन की। ये देखिए ये चीज़ तो आपने नोट कर ली। अब हम एन थ्री के लिए ये वाली कॉम्बिनेशन अब हमारी बनेगी। एन तो कितना हो गया थ्री हो गया है। अब हम ऐसे करेंगे कॉम्बिनेशन, देखो two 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 one two zero, फिर one two one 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 zero, फिर जीरो टू जीरो वन जीरो। तो चलिए पहले हम एन वन को टू ले लेते हैं, एन वन को टू ले ले और एन टू को भी हमने टू ही ले लिया है, तो फिर बताइए N two minus N one कितना हो जाएगा, जीरो। और यहाँ से देखिए इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, तो ये तो कितना हो जाएगा जीरो। और एम एल की क्या वैल्यू होंगी वो अब आप यहाँ से देखिए, ये तो थ्री है, एन तो थ्री हो गया, माइनस एन वन तो माइनस टू माइनस टू और माइनस वन, ये देखिए एन वन एन टू और ये ये सिंपल दो ही तो फार्मूला हम लगा रहे हैं, तो कितना हो जाएगा थ्री माइनस फाइव हो गया ना ये, तो कितना हो जाएगा ये माइनस टू हो गया। देखिए आप खुद ही देख लीजिएगा। तो हम यहाँ पर इसको माइनस टू कह देते हैं, पहली कॉम्बिनेशन ये हो गई है। अब हम बात कर लेते हैं हमारी नेक्स्ट टू वन, यानी कि एन वन तो टू ही है लेकिन एन टू की जो वैल्यू है वो वन है। ये देखिए टू टू थी, अब हमने कॉम्बिनेशन लिया टू वन, ठीक है ना। अब देखो N two minus N one, N two minus N one करेंगे तो ये तो माइनस वन हो गया है, और इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री हो गया है। थ्री यहाँ देखो, यहाँ थ्री लिखेंगे और ये तो माइनस वन है ही, तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। और एम एल की क्या वैल्यू होगी वो फिर हमें यहीं से पता चलेगा, यानी कि एन तो कितना है थ्री, एन टू कितना है ये देखिए minus N one two, N two कितना है माइनस वन और माइनस वन। अब देखिए कितना आ जाएगा ये, थ्री में से जब फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन, यानी कि ये वैल्यू हमारे पास आ गई है माइनस वन। देखिए कॉम्बिनेशन अपने आप बनती चली जाएगी। अब हम ले रहे हैं टू जीरो, यानी कि एन वन तो टू है लेकिन एन टू की वैल्यू जीरो है। अब देखिए जीरो माइनस टू करेंगे तो ये माइनस टू हो जाएगा, और इस माइनस टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा। ये देखिए लिए three into minus two minus six. अब हम बात करेंगे वही कि भाई ये एम एल कितना होगा, ये तो थ्री है माइनस एन वन टू है माइनस जीरो और माइनस वन, थ्री में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो तो जीरो आ गया है, इसलिए ये वैल्यू हमारे पास जीरो हो गई है। देखिए एक बार ये नोट कर लें, उसके बाद हमारा जो डायग्राम है ना लेवल स्प्लिटिंग वाला, वो बहुत अच्छी तरीके से हमारी समझ में आ जाएगा। आप मेरे साथ साथ लिखते जरूर रहें, जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे वैसे आप भी अपने कॉपी पर, अपने रफ कॉपी पर ही पहले बनाएं और फिर साफ साफ अपने रजिस्टर में अपने खुद के नोट्स बनाएं। और नोट्स का लिंक है सच देखना चाहते हो तो फिर आपको डिस्क्रिप्शन जाएगा, जहां से आप लिंक लेकर के डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये तो तीन की कॉम्बिनेशन बन गई, ये ये ये। अब हम इसको वन ले लेते हैं, यहाँ वन और ये देखिए वन टू, तो ये टू हो गया है। अब वही N two minus N one, तो ये तो बच गया वन, और इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री। और अब हम देखेंगे कि हमारे पास एम एल की वैल्यू क्या आएंगी। ये तो थ्री है, minus N one one, minus two और माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा, देखिए ये तो फोर है, थ्री में से तो माइनस वन आ गया है, हम यहाँ पर माइनस वन लिख देते हैं, ठीक है। अब वन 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 की बात कर लेते हैं, ये वन है और ये भी वन है, देखिए हम तो वन से चल रहे हैं ना, तो कितना आ जाएगा, देखिए N two minus N one कितना हो जाएगा, जीरो। और यहाँ से देखिए इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो गया, थ्री इंटू जीरो, ये जीरो हो गया है। अब हम फिर यहाँ से देख लेते हैं, तो ये देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पर n कितना है, n तो हो गया हमारे पास, आप देख रहे हैं थ्री है, माइनस वन माइनस वन और माइनस वन। ये देखिए यहाँ से आप देख रहे हैं ना, एन वन एन टू, ये वैल्यूज हमें यहाँ रख दी हैं और हमारे पास ये भी थ्री है तो ये तो जीरो आ गया है, हमने यहाँ जीरो लिख दिया है। आगे और चलते हैं, अब के बार जो कॉम्बिनेशन ले रहे हैं वन जीरो के ले लेते हैं, यानी कि वन और जीरो। यहाँ पर देखिए जीरो माइनस वन करेंगे तो ये माइनस वन हो जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। और फिर हम देखेंगे एम एल की वैल्यू हमारी, ये तो थ्री है, और ये देखिए एन वन कितना है वन, ये जीरो और ये वन, तो ये बच जाएगा हमारे पास वन, तो हम यहाँ लिख देते हैं प्लस वन। ये देखिए ये वन और जीरो की भी बात हो गई है, यानी कि अब हमारे पास छः। अब हम चलेंगे यहाँ से, ये जीरो लेंगे, ये टू लेंगे, फिर जीरो और वन लेंगे और फिर जीरो जीरो ले लेंगे। चलिए जी, अब हम बात कर रहे हैं एन is equal to three, ये एक लेवल है हमारा, मान लो इस लेवल से ट्रांजिशन हो रही है ये एन is equal to two में। ये देखिए इसे हम एच अल्फा लाइन कह रहे हैं, ये बामर सीरीज में जो हमारी एच अल्फा लाइन है। और सच्ची बात यह है कि यहाँ पर अभी हमने इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लगाया है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है यहाँ पर जीरो है। फील्ड फ्री लेवल जो है, जब फील्ड नहीं लगाया था तो ये वाली लाइन है, लेकिन जैसे ही हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया, ये देखिए जब इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी कोई कम नहीं होना चाहिए, स्ट्रोंग होना चाहिए, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है that must be greater than ten की पावर सेवन वोल्ट पर मीटर, इस ये इससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी strong electric field Stark effect हमें ऑब्जर्व होगा। तो इस केस में जो जो पॉसिबल वैल्यूज है, वैसे तो ये एन वन एन टू मैंने लिख रखे हैं, ये सारे ही लिख दें, लेकिन मेनली मैं ये दो लिख लेता हूँ। एक तो हम लिख लेते हैं एम एल, ये देखिए यहाँ पर ये लेवल कैसे स्प्लिट होता है मैं उसकी बात करता हूँ। जैसे ही हम लोग फील्ड लगाएंगे तो ये लेवल एक, लेवल ये फोर, जितने भी पॉसिबल वैल्यूज होंगी ना प्यारे बच्चों वो हम यहाँ लिखेंगे। इधर हम लिखने वाले हैं N two minus N one, यही इनको डिफरेंट कर देगा, डिफरेंस डाल देगा। और इधर हम एम एल की वैल्यू लिख देंगे। क्या लिखेंगे? एम एल की वैल्यू लिख देते हैं यहाँ पर। मेरे साथ साथ आप भी ज़रूर लिखा देते हैं। ये देखिए एक ये हो गया है हमारे पास और एक ये हो गया है, देता हूँ। ये देखिए एक ये लेवल हो गया हमारे पास, एक ये लेवल हो गया है और एक ये लेवल हो गया है। तो यहाँ पर अब हम चलिए प्यारे बच्चों, सबसे पहले N two minus N one हम टू ले लेते हैं इस लेवल के लिए। देखिए देखिए ये है बेसिकली, हम इसी को फोकस करेंगे, इस लाइन को और इस लाइन को। यहाँ से देखिए टू है, टू के कोरस्पॉन्डिंग अगर हम n into N two minus हो तो सिक्स है, लेकिन हमें तो एम एल देखना है, तो टू के कोरस्पॉन्डिंग ये जीरो है, एम एल की वैल्यू जीरो, हमने जीरो लिख ली। बाद में सिलेक्शन रूल्स अप्लाई करके जो ट्रांजिशंस होंगे ना वो देखेंगे कितनी लाइंस में ये स्प्लिट हो रहा है। लेवल स्प्लिटिंग तो आपके सामने हो गई है, ये चार ही होंगे, देखिए अभी आपको पता चल जाएगा। चलिए इस टू की बात तो हो गई है, अब वन की बात कर लेते हैं। वन कब हो रही है? देखो एक यहाँ पर वन है, वन है, यहाँ पर है वन और वन। चलिए अगर हम इसको वन लिख दें, N two minus N one को, ये देखिए N two minus N one को वन लिख रहे हैं, तो इसके कोरस्पॉन्डिंग माइनस वन है और इस वन के कोरस्पॉन्डिंग प्लस वन है। इसका मतलब ये जो वैल्यू है ये प्लस माइनस वन है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वन ये है और ये वन है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जीरो की। भाई ये जीरो है मान लो, तो जीरो जीरो के कोरस्पॉन्डिंग देखिए आप, जीरो एक ये है, एक जीरो ये है, एक जीरो ये है, तो इनके कोरस्पॉन्डिंग हमारी जो एम एल की वैल्यू है वो कितनी है? एम एल की जो वैल्यू आप देख रहे हैं ये माइनस टू है, माइनस टू है एक तो जीरो के कोरस्पॉन्डिंग, इसके कोरस्पॉन्डिंग जीरो भी है, यानी कि इसकी वैल्यू जीरो भी है, और इस जीरो के कोरस्पॉन्डिंग ये प्लस टू भी है, इसका मतलब ये प्लस माइनस टू हो गया है। ये बा, बात आपने देख रहे हैं ना आप यहाँ पर कि वन के कोरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू है जीरो के कोरस्पॉन्डिंग, ये जीरो के कोरस्पॉन्डिंग माइनस टू, इसके कोरस्पॉन्डिंग जीरो और इसके कोरस्पॉन्डिंग जो है प्लस टू, ये वैल्यूज आपके पास आ गई। और उसके बाद हम कर लेते हैं माइनस वन। जब ये माइनस वन है तो माइनस वन देखो एक ये है, एक ये है, तो इसके कोरस्पॉन्डिंग माइनस वन और इस माइनस के कोरस्पॉन्डिंग प्लस वन, इसका मतलब यहाँ पर जो एम एल की वैल्यू होगी वो प्लस माइनस वन होगी। बच्चों देखिए n is equal to three के कोरस्पॉन्डिंग जैसे ही हम स्ट्रॉन्ग फील्ड लगाते हैं तो ये फाइव लेवल्स में स्प्लिट हो गया है और हमारी ये एन इक्वल टू टू के कोरस्पॉन्डिंग जो स्टेट्स है वो थ्री स्टेट्स में स्प्लिट्स हो गया है और उसी की वजह से लाइन स्प्लिटिंग वो भी देखते हैं। हमने आपको एक बात बताई थी, देखिए कि जो डेल्टा एम एल है वो या तो जीरो होना चाहिए, जीरो पाई कंपोनेंट के कोरस्पॉन्डिंग होता है, या फिर प्लस माइनस वन जो सिग्मा कंपोनेंट के लिए इसको लगाते हैं। डेल्टा एम एल की वैल्यू जीरो होगी पाई कंपोनेंट के कोरस्पॉन्डिंग और प्लस माइनस वन होंगी सिग्मा कंपोनेंट। चलिए देखते हैं, यहाँ से देखिए जीरो से इस जीरो में आ जाएगी, यानी कि ये ट्रांजिशन हो गया है एक। इस जीरो से इस जीरो में भी तो आएगी, ये भी हो गई, ये नंबर दो। यहाँ से अगर प्लस माइनस वन से प्लस माइनस वन में करेंगे तब भी तो जीरो ही आएगा ना। ये अल्फा लाइंस की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ वो चीज़ आ रही है delta M L is equal to zero और यहाँ पर हमें मिलेगा पाई कंपोनेंट कंपोनेंट। अब यहाँ से देखिए, इस जीरो से यहाँ से भी देखिए, इस जीरो से अगर हम चलते हैं तो इस जीरो में आएंगे, इस जीरो से अगर हम चलते हैं तो इस जीरो पे भी जीरो ही आएगा। ये देखिए, ये बात भी हमारे पास होगी। इस वन से देखिए, यहाँ से जो ट्रांजिशन है वो इसमें जाएगा, वन में चला जाएगा, वन से वन में भी चला गया है। और एक और बात मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि इसे वन से वन में हो गया। अब इस जीरो से भी देख लीजिए प्यारे बच्चों, इस जीरो से इस जीरो में नीचे जीरो में चला गया है, इस जीरो से इस जीरो में भी जाएगा जो ट्रांजिशन हो रहा है। तो देखिए कितने ट्रांजिशन हो गए, one two three four five six seven eight lines हमें ऑब्जर्व हो गई ये सारी की सारी पाई कंपोनेंट्स हैं। ये हो गई प्यारे बच्चों इधर। तो अब हम सिग्मा कंपोनेंट, सिग्मा कंपोनेंट कब होगा? जब प्लस माइनस वन होगा। प्लस माइनस वन कब होगा? देखिए जब जीरो से वन में ट्रांजिशन हो रहा है, इसमें तो प्लस माइनस वन ही आएगा। प्लस माइनस वन से जीरो में जाएगा तो भी वही बात है, इस प्लस माइनस वन से इस जीरो में जाएगा तो भी वही बात है। ट्रांजिशन ये देख लीजिएगा, इस जीरो से प्लस माइनस वन में आएगा तो भी यही होगा, इस जीरो से प्लस माइनस वन से जीरो में जाएगा, इस प्लस माइनस वन से तो भी जीरो आएगा, प्लस माइनस वन ही आएगा। यहाँ से इस ट्रांजिशन होगा ये तो भी जीरो आएगा। इस जीरो से इस प्लस माइनस वन में जाएंगे, ये देखिए प्यारे बच्चों, तो भी हमारा प्लस माइनस वन ही आएगा। कितनी लाइन हो गई ये देखिए आप यहाँ पर one two three four five six seven, यानी कि एट और सेवन फिफ्टीन, यानी कि एच अल्फा के केस में we observe fifteen lines due to the strong Stark effect. वो लिख भी देंगे हम यहाँ पर, आप लिख सकते हैं कि in case of H alpha we observe 15 lines due to strong field Stark effect. देखिए प्यारे बच्चों कि in case of H alpha line due to strong electric field Stark effect we observe 15 lines जो आपके सामने है। ये डायग्राम बना दिया हमने। तो थोड़ा सा प्यारे बच्चों अगर तरीके से हम लोग पढ़ते हैं तो हमें ये सब कुछ बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाता है और वो अब आपके सामने है। स्क्रीनशॉट लेते हुए समझते हुए इसको आप लिखें। और आज के लेक्चर में इतना ही, और इसी तरह के और भी लेक्चर्स आपको मिलते रहेंगे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए हैं तो, और पहले से कर रखा है तो प्यारे बच्चों कमेंट्स ज़रूर करें। ये वीडियोज़ आपको कैसे लग रहे हैं, उसके बारे में कहाँ से बिलोंग करते हैं, वो तमाम बातें आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट्स के माध्यम से। और मिलते हैं एक और इम्पोर्टेंट आर्टिकल के साथ, तब तक आप बहुत अच्छे से अपनी तैयारी कीजिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। Thank you very much.